इंडिया में ऐसी कौन सी बेहतरीन गाडिया हैं जिनको खरीदना चाहिए टॉपलिस प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए लंबोर्गनी उरूज ये काफी सक्सेस्फुल गाड़ी साबित रही है पूरी दुनिया में ही महंगी होने के बाद भी बेहतरीन गाड़ी है परफॉर्मेंस वाली SUV कार है गाड़ी में सिर्फ और सिर्फ पेडरोल इंजन मिलता है ये काड़ सबसे फास्ट SUV गाड़ी है इसकी लुकिंग भी काफी बेहतरीन है और इंटीरियर भी काफी लाजवाब है इस काड़ी में जो इंजन मिलता है फोर लिटर ट्विन टर्बो वीट इंजन मिलता है जो कि 650 PS की पावर जनरेट करता है और एक शोरूम कीमत 3 क्रोड 15 लाग से शुरू होती है फिरे फोर्चुनर फोर्चुनर 7-6 सेटर SUV काड़ी है बेहतरीन है इसकी इंपोजिंग एम्पेरियन्स टॉप क्लास फीचर्स एंड एक्सेप्शनल परफोर्मेंस मिलता है गाड़ी का इंटीरेड भी काफी शांदार है परफोर्मेंस भी लाजवाब है गाड़ी में दोनों इंजनों का उप्शन दोनों ही ट्रांसमिशन का उप्शन 2.7 लिटर पैट्रोल इंजन जोकी 166 PS की पावर जनरेट करता है और 2.8 लिटर डिजल इंजन जोकी 204 PS की पावर जनरेट करता है गाड़ी की जो एक्शोरूम कीमते 30,73,000 से 42,33,000 रुपे तक जाती है फिर थार, थार फोर्ड सीटर SUV काड़ी है ये कार काफी आइकोनिक कार है इंडिया में बेहत्रीने ओफ रोडिंग के लिए भी बैस्ट है इसका इंटीर और फरेंट रोव स्पोल्टियर है रिसाइकनेबल रियर सिट्स एंड रूप माउंटेंड स्पीकर मिलता है दोने इंजनों को अप्शन टू लिटर टर्बो चार्ज पैटरॉल जो की 150 PS की पावर और 2.2 लिटर डिजल इंजन जो की 130 PS की पावर 12,78,000 से गाड़ी की कीमत शुरू होती है फिर है Scorpio SUV गाड़ी है काफी टाइम से इंडिया में है सेल्स पर और काफी कॉंसिस्टेंस है यानि की काफी स्टेबल है इसकी फरन्ट ग्रिल स्टाइलिस LED टैल लैम प्रोजक्टर हैड लैम्स मिलता है और काफी अच्छे टाइर्स मिलते है डिजल इंजन मिलता है 2.2 लिटर जो की 120 से 140 PS की पावर जनरेट करता है और 12,77,000 से गाड़ी की कीमत शुरू होती है फिर क्रेटा काफी खुबसूरत SUV काड़ है इसकी AG डिजाइन, कैपिटिवेटिंग, एप्रियंस और बॉल्ल स्टैंस काफी बेहतरीन बनाता है इसको इसमें आपको एडवांस ब्लू लिंक कनेक्टिविटी एंड इन कार वोईस कंट्रोल टेकनोलोजी मिलती है पैट्रोल वाले डिजल का 1.5 लिटर जो कि 115 PS की बावर जनरेट करता है और 10,16,000 ते गाड़ी की कीमत शुरू होती है फिरेकिया सेल्टोस ये भी काफी सक्सेसफुल मिल्ड अस्यूवी काड़ी है इसका डिजाइन स्पोल्टी विद किया इस सिगनेचर और काफी बहतरीन लुकिंग वाली काड़ी है इस काड़ी में भी पैटरोल, टर्बो पैटरोल और तीसरे डिजल का इंजन यानि इसमें क्रेटा वाले सेम इंजन मिलते हैं बिल्कुल ये क्रेटा की कॉम्पेटिटर कार है 1.5 लिटर नॉर्मल पैटरोल इंजन जो की 115 PS की पावर 1.4 लिटर टर्बो पैटरोल इंजन जो की 140 PS की पावर तीसरे वाले डिजल का 1.5 लिटर डिजल इंजन जो की 115 PS की पावर एक शोरूम कीमत 9.45 महजार से शुरू होती है फिर है वैन्यू वैन्यू काफी सस्ती और बेहतरिन SUV काड़िये काफी पॉपुलर बन गई है इंडिया में इसमें आपको हुडाई इन्नोवेटिव ब्लू लिंक, कनेक्टिविटी टेकनोलोजी और ग्लोसी ब्लैक फ्रेंट ग्रिल, ग्रे रूफ, रेल्स मिलती है पैटरोल, टर्बो पैटरोल, तीसरे डिजल का इसमें जो मिलता है नॉर्मल 1.2 लिटर जोके 83 PS की पावर दूसरे वाला टर्बो वाला 1 लिटर जोकी 120 PS की पावर तीसरे वाला डिजल का 1.5 लिटर जोकी 100 PS की पावर 6,99,000 से गाड़ी की कीमत शुरू होती है फिर हुडाई i20 काफि बेहतरिन और प्रीमियम हैच बैक गाड़ी है इसकी लुकिंग पर्फोर्मेंस सबके सब काफी अच्छी है बेहतरिन कमफर्ट काड़ी है इसमें एर प्यूरिफायर भी मिलता है पैटरोल, टर्बो पैटरोल और डिजल का 30 लिटर वाल एंजन मिलता है 1.2 लिटर पैटरोल जोके 83 PS की पावर 1.0 लिटर टर्बो पैटरोल एंजन जोके 120 PS की पावर 30 रबर है डिजल का 1.5 लिटर जोके 100 PS की पावर एक शोरूम कीमत 6 लाक एक्क्यान में जार से ग्यार लाक चालिस हजार तक फिर अब बलीनो बलीनो काफी खोपसूरत प्रेमियम हैच पैग काड़ी है इसके सेल्स काफी बेहतरिन होती है इंटीरेड भी शानदार है इसमें आपको smart hybrid technology मिलती है जोकी हमारी driving experience को काफी बेहतरिन बनाती है petrol engine मिलता है 1.2 लिटर जोकी 83 PS की पावर जनरेट करता है फिर यह last car swift swift एक all time favorite hatchback गाड़ी बन चुकी है इंडिया में इसकी sales भी काफी शानदार होती है और resale value भी काफी high है performance भी काफी जबरदस्त है petrol engine मिलता है शरिफ 1.2 लिटर और गाड़ी का जो engine है 1.2 लिटर dual jet petrol engine जोकी 90 PS की पावर जनरेट करता है और एक showroom की मत जो है आप देख सकते हैं क्या है इसकी तो मैंना आपको इंडिया की बेहतरीन जिन गाड़ियों को आपको खरीदना चाहिए वेहें बेहतरीन गाड़ी बताईएं आपको आपको उनमें से सबसे बेहतरीन गाड़ी कौन सी लगया में कमेंट बॉक्स मुजगाड़ी का नाम जरूर बताईए